वापस राजस्टाम की तरका जनता की आवाद की अशों किरलो चोथी बार वो सपना पुरा हो इस काम को जल्दी से जल्दी सुभारम कराओं आज हमने आदार सिला रखी है कि मंद्री जी ने बीपल कुड और दर्यावाद दो सित्रों को बेजल और सिचाई सुविदा है तो दो अजार करोड की उश्रा की हमारे विबाग दवारा निया मुनसार निविदाया मंत्रित की और वो दिविदाय पास हुई और समंधित ठेकेदार को हमने अपना वर्क मोर्डर दे भी है मान्य मुख्यमंद्री जी को इस विशाल कारीक्रम में और बहुत बड़ी इस अपर हाई लेवल केनाल के सिलिया नयास के लिए पदार ना पाएं लेकिन इन तस्वास्ट ठीक नहीं होने की वज़े से वे नहीं पदार पाएं लेकिन भी उनका आसिरवाद इस शेत्र की जन मेरी तरसे शुकामनाई देना और इस काम को जल्दी से जल्दी शुबारम कराओं आज हमने आदासिला रखी है कल से ये काम युदस्तर पे चालू होगा और अगले दो साल ढ़ाई साल के अंदर किसान को पानी मिलेगा इस शुबारम को शाबीद करती है कि लेहर कॉंग्रेस के बक्स में चाल और ताही हजार दो अजार करोर की केनाल और जिसमें दो विदान सभाज से तरह सिंचीत होगा यह एक बहुत अचमबा वाली बात है पचाल साल पेले माही का टेम बना तब से हमारा पानी खाम में नहीं आ रहा था अब इस केनाल के बनने से किसान को बेजल का भी सुविदा होगी और खेतु में पानी भी बिलेगा और निचीत रूप से आज की मीटिंग आटवल में असर करेंगी लगता हुआ हमारा बासवड़ा है वहां भी असर करेंगी दरियावाद के अंदर भी इसका असर जाएगा और प्रतागड में जाएगा पुरे वागड़ और मेवाड़ सुत्य में जाएगा अजलाचारो की शंक्या में जन्ता अपने घर से बड़ी टूटके आई है उनको अमीद है कि अगर हमारा कोई बला कर सकता है तो सीर्थ कोग्रेस वाइटी रसोगेलो साब कर सकता है क्या आप दिवारी है जो दोजार तेमिश के विदान सब्सका सुना है कि अनुमान पूरा है कि तक्ता बलट होगा क्या लगड़ी जैसी प्रिष्थिति आज प्रिपल्फूट में दिखाई देती है वेसी प्रिष्थिति संपूर राजस्थान में जहां भी मान्ये पुक् इसी तरह का महौल वहां पर भी देखने को बिला है माने मुख्यमंद्री जी राहुल ग्रानी जी को मान कर लाया वहां पर तीन लाग से उपर जगता थी दस-दस किलोमेटर तक रास्ते जाम पड़े थे इससे यह लगता है कि संपूर राजस्तान में शौती बारा सो कहलो इसाब आएंगे इसका बोरी कुरी स्का हो ना इतनीके कम लुप इया करसे उन्हम हमें 156 उतेमें इससे बी जहत्री महोल है इस वक्ते इससे भी बहत्री कि परिखनेंदीक है मैं के रहा हूं कि हम उन्हें 156 उते हैं उससे ने में अभी पीम आये थे यहां पर चितोड़कर में बुला कि जो है सीफ मुद कबड़ा के जो अगर सरकार पदल दी तो बंद कर देंगे यह उन्हों अपने मुझ से खा तो है सब भी क्या काया अस्तवाइब वैसे तो अगर माना उद्रम यह कहता है कि एक राज जी ने हिमत करके केंदर सरकार के पिना सयोग से दस गारंटी के काम देकर जनता को रहत पहुंचाईए उस रहत को प्रदान मंत्री जी की जिम्मेदारी बनती है को उसको आगे बढ़ा और जीरन जीवी जैसी योजनाब पुरे संपुन देश में लागू करें और प्रदान मंत्री जी का ऐसे मैं मानता हूं कि देश की जनता के प्रति अगर अच्छा बाव है तो यह काम उनको करना चाहिए इस वक्त हमार साथ में जन जाती नाच्य मंत्री जन सिंग अपने हैं हम उच्छे भी रूपर होते हैं सर पता है यहां पर जो आल यह सब्दा हुई किस तरह से लग रहा है यह जन सहलाब ही आपको देखने से पता लगेगा लग रहा है कि यहां के जनता कांग्रेस के पक्स फिस्चनाइदी है यह ूंकि कानकार कारी योजनाय और पूरे प्रदेश में अशोगं छोती बार के नारे लग और पूरे प्रदेश और प्रदेश में यह और आपको स्मश्ट पता लगजय ना चीए कन्केह interpretation कि महार्तिषे में कर रहें कि इतार है चैनल कि माणने परदान मंत्री जी अगर बदा करना चाहते हैं तो चिरंजी जो फ्योंता पूरे देश में लाकू करें और यह धर्मचारियों की इतने हैं तो ऑफियस को अधेश में लागू करें बिना किसी चेंडर की साहिता से मानिये मुख्य मंत्री अशोग ग्यागो साब ने यह सारी योतना इडिया है करमचारी भी कुछ है आप जंता भी कुछ है और उसके साथ साथ विकास के कारियों में भी पुरा पुर्देश गवाई है पुरी जंता गवाई है और हम दोनों मंत्री हैं उसके अलावा और यहां हमारे मानिये मल दरियावाद भी है मुख्य मंत्री जी ने हमारे सब को बिठा के बोला कि मैं देते देते नहीं थखूँगा आप मांगते मांगते तक जाओ इतनी योधना दिंगा इतनी योधना यहां है इन लोगों को पीने के पानी की दिक्कत दी वो कैसे आशा करते थे कि हमारे खेट में पानी आएगा मालविया साथ ने उनका सपना जो अधूरा था वो सौंच नहीं सकते तो सपना पुरा करने का काम किया है इसलिए गाटोल विदान सभा कांग्रेश कर्दों ने जाएगा सब्सक्राइब और यहां की बारा पंचायतों को पाइदा होगा और आगे की पंचायतों में भी पीने का बाली जा रहा है और यहां से ठोटी सर्वन में बी कम से कम दस पंचायतों में फिर फिर पानी जा रहा है वो भी यहां से आदार सिद्रशी ना रगव इए इसलिए आप सोच सकते हो कि दो लोग से तो मिला कि इसलिए जिनुनी जंता पाइदा होला हो अधिक से अधिक इतने भी हो सके हो सार और शीचाई हर गाउं में हर शेत्र में उसके लिए विक्स किया जाएगा मुख्य मुंत्री जी की गोशना की 500 बच्चिया जी स्कूल में हेवा कोले दोसो चोराणों कोले जोग चुकी इस खेत्र में सीचाई की योजनाएं कितनी आचुकी आप लिस्ट लेकर देख सकते हैं इसलिए वापस राजस्थान की सरकार जनता की आवाद अशों कहलो चोत्री बार को सपना पुरा हुए